जन्मजात प्रत्यय। जन्मजात प्रत्यय मुख्य रूप से बुद्धिवादियों का संप्रत्यय है। पाश्चात्य दर्शन में तीन प्रमुख बुद्धिवादी दार्शनिक हैं, रेने देकार्त, स्पिनोजा और लाइबनीज। बुद्धिवादी दार्शनिक ये मानते हैं कि ज्ञान का जो स्वरूप है वो सार्वभौम है तथा अनिवार्य है, और सार्वभौम व अनिवार्य ज्ञान हमें कभी भी अपनी इंद्रियों के द्वारा प्राप्त नहीं हो सकता। हमें जो भी इंद्रिय अनुभव होते हैं वो संभावित होते हैं, क्योंकि वो कई बार गलत भी हो जाते हैं। लेकिन एक प्लस एक बराबर दो ये एक अनुभव नहीं है, अपितु एक तार्किक ज्ञान है और यह सार्वभौम है। वो मानते हैं कि जो मुख्य ज्ञान है या ज्ञान का जो विषय है वो जन्मजात होता है, क्योंकि सार्वभौम और अनिवार्य ज्ञान जन्मजात ही हो सकता है। और ये बुद्धिवादी दार्शनिक ये मानते हैं कि व्यक्ति जन्म के साथ ही ऐसा ज्ञान लेकर पैदा होता है, यह अनुभव से ज्ञात नहीं होता। बुद्धिवाद का जो प्रणेता माना जाता है वो देकार्त को माना जाता है। उनके अनुसार जन्मजात प्रत्यय वे प्रत्यय हैं जो जन्म से ही मनुष्य के मन में होते हैं, और इन प्रत्ययों को हमें न तो शिक्षा द्वारा प्राप्त करने की आवश्यकता है, न ही अनुभवों के द्वारा। ये सामान्यतः सभी मनुष्यों के मन में पहले से ही स्थित होते हैं। कुछ जन्मजात प्रत्यय माने जाते हैं, जैसे ईश्वर का प्रत्यय जन्मजात है, अमृत्व का प्रत्यय जन्मजात है, पाप, पुण्य, नैतिकता के जो प्रत्यय हैं ये प्रायः जन्मजात प्रत्यय माने जाते हैं। और ये जन्मजात प्रत्यय ही हमारे ज्ञान का स्रोत है। हमारे मन में, हमारे बुद्धि में ये पहले से ही उपलब्ध होते हैं और उन्हीं से हमें इनका ज्ञान होता है। तो यही देकार्त का बुद्धिवाद है, जिससे वे अनुभववाद के प्रमुख आधार को ही समाप्त कर देते हैं कि ज्ञान जो है वो अनुभवों के द्वारा प्राप्त होता है।